नमस्कार दोस्तों, मैं फिर हाजिर हुई हूँ आपके लिए एक नया वीडियो लेकर। तो दोस्तों, आज के वीडियो में जो मैं बात करने वाली हूँ वो बात करने वाली हूँ previous year question of ancient history for UPSC CSE prelims. जी हाँ दोस्तों, मैं प्राचीन भारत के इतिहास के प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस हैं वो हम डिस्कस कर रहे थे, जिसका ये सेकंड वीडियो है। हम आज 1995 के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है, ईयर 1995 के। उसके पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देना चाहती हूँ कि अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिसके लिए अब केवल छः महीने ही बाकी रह गए हैं UPSC CSE 2021 के लिए। syllabus वास्ट है आपका और आपके पास क्या है, टाइम कम है। आपको 20 प्लस सब्जेक्ट्स कवर करने होते हैं, 100 प्लस बुक्स कवर करनी होती है, जिसके लिए अनअकैडमी लेकर आया है आपके लिए एक six month batch course UPSC CSE prelims के लिए, जो कि शुरू हो रहा है 21 December को, जहां पर जो आपको मिलेगा वो मिलेगा फुल syllabus कवरेज, जो कि टॉप एजुकेटर द्वारा प्रोवाइड कराया जाएगा। Prelims test series with analysis, मतलब आपको टेस्ट सीरीज मिलेंगी जिनका आपको एनालिसिस भी मिलेगा। पीडीएफ स्टडी मटेरियल आपको मिलने वाला है। डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस आपको यहाँ पर मिलेंगे। इसके साथ साथ इंटरव्यू की प्रिपरेशन भी आपको यहाँ पर कराई जाएगी। चलिए बैचेस देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए आप टॉप एजुकेटर जैसे कि मृणाल सर, ठीक है, बैच है Mission 2021 जो कि Bilingual है, मतलब ये हिंदी प्लस English लैंग्वेज में क्या किया जाएगा, कवर किया जाएगा। सेकेंड बैच है लक्ष्य 2021 जो कि केवल और केवल हिंदी लैंग्वेज में कवर कराया जाएगा, मतलब ये हिंदी मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए है। नेक्स्ट बैच है Expedition 2021 जो कि English में कवर कराया जाएगा या English लैंग्वेज में आपको क्लासेस मिलेंगी, जो कि English मीडियम स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आप यूपीएससी 2022 में देने वाले हैं तो कंप्लीट GS बैच शुरू हो रहा है, जो कि UPSC CSE 2022 या 2022 के लिए है, जो कि स्टार्ट हो रहा है कब, 21 December को ही स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर भी आपको सेम चीजें मिलेंगी, फुल syllabus कवरेज मिलेगा टॉप एजुकेटर द्वारा, Prelims टेस्ट सीरीज मिलेगी with analysis, PDF study material आपको मिलेगा, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेंगे और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी यहाँ पर आपको मिलेगी। बैचेस के नाम है Mission 2022 जो कि Bilingual होगा, लक्ष्य 2022 जो कि हिंदी में आपको प्रोवाइड कराया जाएगा यहाँ पे क्लासेस, Expedition 2022 यहाँ पर आपको English में क्लासेस प्रोवाइड कराई जाएंगी जो कि English मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए है।
चलिए, एक बैच और शुरू हो रहा है 21st ऑफ December को ही, जहां पर आपको कंप्लीट GS Batch Course मिलेगा अगर आप UPSC CSE देने वाले हैं 2023 में। तो यहाँ पर भी आपको फुल syllabus कवरेज मिलेगा जो कि टॉप एजुकेटर जैसे कि मृणाल सर द्वारा कवर कराया जाएगा और ही इंडिया के टॉप एजुकेटर हैं उनके द्वारा कवर कराया जाएगा। Prelims test series with analysis आपको यहाँ पे मिलेगी, पीडीएफ स्टडी मटेरियल मिलने वाला है, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन मिलेगा और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी यहाँ पर आपको कराई जाएगी। नाम देख लेते हैं बैच का, Mission 2023 जो कि Bilingual होगा, हिंदी प्लस English, लक्ष्य 2023 जो कि हिंदी होगा, Expedition 2023 जहां पर English में आपको क्लासेस प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो अगर आप लेना चाहते हैं प्लस कोर्स, तो प्लस के मैं थोड़े से आपको बेनिफिट्स बता देती हूँ। बेनिफिट्स है live classes, test series, unlimited practice, structured schedule यहाँ पर आपको मिलेगा। ठीक है, अगर आप फ्री में स्पेशल क्लासेस देखना चाहते हैं या लाइव टेस्ट देना चाहते हैं तो आप ये कोड यूज कर सकते हैं। कोड है SWYT10, जिससे कि आप एक्सेस कर पाएंगे फ्री में जो क्लासेस होती हैं अनअकैडमी पे, वो स्पेशल क्लासेस एक्सेस कर पाएंगे, वहां पे टेस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं, वो भी आप एक्सेस कर सकते हैं। और अगर आप प्लस लेना चाहते हैं तो आपको ये ये बेनिफिट्स मिलेंगे। ओके, एक बैच और है आइकॉनिक। ठीक है, प्लस के साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा एडवांटेजेस आपको यहाँ पे मिलेंगे प्लस कोर्स से भी एक्स्ट्रा, और वो है पर्सनल कोच यहाँ पर आपको मिलेगा, स्टडी प्लानर, एक्सपर्ट गाइडलाइंस आपको यहाँ पे मिलेंगी और मेंस टेस्ट सीरीज आपको यहाँ पर मिलेगी। ठीक है, जो कि आपको मिलेगा 6 मंथ का, 12 मंथ का, 36 मंथ का, ये कोर्स आप चाहे तो पचास कर, परचेज कर सकते हैं। ठीक है, कोड आपको वही यूज करना है, कौन सा, SWYT10, इसको यूज करके आपको 10% डिस्काउंट भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, 10% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। और इसी कोड से अगर आप फ्री क्लासेस लेना चाहते हैं तो वो भी आपको मिल जाएंगी स्पेशल क्लासेस SWYT10 use करके। ओके, लाइव टेस्ट भी आप दे सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, हिंद भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया था। ए यूनानियों ने, बी रोमन वासियों ने, सी चीनियों ने, डी अरबों ने। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा ऑप्शन क्या सही है। इस क्वेश्चन को जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ मॉडरेट की कैटेगरी का क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट।
ओके, तो ध्यान से इसका आंसर दीजिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं आखिर इसका आंसर क्या है कि हिंदू भारत की जनता के संदर्भ में जो हिंदू शब्द का प्रयोग है वो प्रथम बार किसने किया था? अरबों ने। किसने किया था? अरबों ने इसका प्रयोग किया था, जो कि क्या कहते थे? जो कि कहते थे सिंधु। मतलब वो शब्द प्रयोग करते थे सिंधु, जिसको ही हिंदू कहा गया है। क्यों? क्योंकि ये सा के स्थान पर, सॉरी, हा के स्थान पर सा का क्या करते थे? प्रयोग करते। ठीक है, एक अरबी विद्वान है अल बरूनी। कौन? अल बरूनी। इसने क्या अपनी किताब, किताब अल हिंद में, किताब अल हिंद में क्या हिंदू शब्द का प्रयोग किया है। ठीक है, तो पहली बार किसने प्रयोग किया है? अरबों ने प्रयोग किया है, जिसका जो अर्थ होता है वो क्या होता है? भारत की जनता। ओके, तो आंसर क्या हो गया इसका? D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, निम्नलिखित में से कौन से तथ्य बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान थे? पहला, तप और भोग का अति का परिहार। दूसरा, वेद प्रमाण के प्रति अनास्था। तीसरा, कर्मकांडों की फलवत्ता का निषेध। चौथा, प्राणियों की हिंसा का निषेध। आपको बताना है नीचे दिए हुए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। कूट है ए एक दो तीन चार, बी दो तीन और चार, सी एक तीन और चार, डी एक और दो। ठीक है, ये चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। इस क्वेश्चन को जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ मॉडरेट कैटेगरी का क्वेश्चन और वेरी इंपॉर्टेंट। वेरी इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि बौद्ध धर्म और जैन धर्म प्रीलिम्स के लिए क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में गिने जाते हैं। किसमें गिने जाते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में गिने जाते हैं। यहां पर मैं आपको एक बुक भी सजेस्ट कर देती हूँ, आर एस शर्मा सर की बुक। अगर आप चाहें तो आर एस शर्मा सर की बुक से प्राचीन भारत के इतिहास को कवर कर सकते हैं। इसका जो पिछला क्वेश्चन था हिंदू वाला, वो क्या इस बुक से डायरेक्ट पूछा गया है। ठीक है, आप जब पढ़ेंगे इसको तो दूसरे तीसरे पेज पे क्या ये हिंदू वाला जो क्वेश्चन है वो आपको मिल जाएगा। ठीक है, जो पहला क्वेश्चन हमने देखा था। चलिए इस क्वेश्चन पे आते हैं फटाफट।
तो इसका क्या आंसर होगा देखते हैं। तो क्वेश्चन बोल रहा है बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान है, मतलब दोनों में ये प्रेजेंट है। तो पहला देखते हैं, तप और भोग का अति का परिहार। तो ये तो क्या है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि देखिए जैन धर्म में क्या ये क्या नहीं है, ठीक है, बिल्कुल नहीं है। जबकि बौद्ध धर्म में क्या कहा गया है, बौद्ध धर्म में इसका अति का परिहार दिए, अति का परिहार है, ठीक है। तो उन्होंने क्या मध्यम वर्ग का जीवन जीने के लिए उन्होंने कहा है, ठीक है। तो ये क्या है, बौद्ध धर्म के लिए क्या है, अति का ये गलत है। ओके, तो फर्स्ट तो क्या हो गया, बिल्कुल गलत हो गया। नेक्स्ट, वेद प्रमाण के प्रति अनास्था बिल्कुल दोनों धर्म में थी। कर्म कांडों की फलवत्ता का निषेध दोनों धर्म में समान रूप से विद्यमान है। प्राणियों की हिंसा का निषेध या कह सकते हैं इसको अहिंसा, क्या दोनों धर्मों में आपको देखने को मिल जाएगा समान रूप से। तो जो इसका आंसर हो गया वो क्या हो गया, दो, तीन और चार। ओके, मतलब B is the correct answer. ये देखिए B is the correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वह ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? A Lopamudra, B Gargi, C Lilavati या डी सावित्री। ये चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, ध्यान से इसका उत्तर दीजिएगा। इस क्वेश्चन को जो मैं रखती हूँ वो रखती हूँ टफ की कैटेगरी में और इंपॉर्टेंट तो ये क्वेश्चन है ही, ठीक है। चलिए तो देखते हैं इसका आंसर आखिर क्या है। पूछ रहा है कौन सी वह ब्रह्मवादिनी थी जिसने कुछ वेद मंत्रों की रचना की थी? तो कौन सी थी? लोपा मुद्रा, ठीक है। कुछ ब्रह्मवादिनियों के मैं नाम आपको बता देती हूँ। कुछ ब्रह्मवादिनियों के नाम है अपाला, घोषा, ठीक है, अपाला, घोषा, लोपामुद्रा, या एक नाम और मैं आपको बता देती हूँ, एक नाम और है आ, सिक्ता, ठीक है, एक नाम और है सिक्ता। तो ये सब क्या थी? ये सब ब्रह्मवादिनी थी जिन्होंने क्या वेदों की, या कह सकते हैं सॉरी वेदों की नहीं, वेद मंत्रों की, यहाँ पे देखिए वेद मंत्रों का पूछा जा रहा है, वेदों की नहीं वेद मंत्रों की क्या की थी, रचना की थी।
ओके, इससे क्या पता चलता है कि ऋग्वेद, ऋग्वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल में क्या था? ऋग्वैदिक काल में महिलाओं को क्या शिक्षा दी जाती थी, ठीक है, क्योंकि क्या यहाँ पे महिलाओं का विवरण है जिन्होंने वेद मंत्रों की रचना की है। इससे क्या पता चलता है कि महिलाओं की शिक्षा पर जोर था ऋग्वैदिक काल में। ओके, तो इसका आंसर क्या हो गया? A is the correct answer, Lopamudra. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, मीमांसा दर्शन के अनुसार मोक्ष की प्राप्ति किसके द्वारा संभव है? ए ज्ञान द्वारा, बी भक्ति द्वारा, सी योग द्वारा, डी कर्म द्वारा। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इस क्वेश्चन को मैं जो रखती हूँ वो रखती हूँ मॉडरेट की कैटेगरी में और वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो ध्यान से इसका आंसर दीजिएगा। तो देखिए, जो मीमांसा दर्शन के अनुसार मोक्ष की प्राप्ति किसके द्वारा संभव है? कर्म द्वारा, ठीक है। कर्म द्वारा क्यों? क्योंकि देखिए पूछ रहा है मीमांसा दर्शन के अनुसार, तो मीमांसा दर्शन के अनुसार कर्म द्वारा मोक्ष की प्राप्ति संभव है, ऐसा बताया गया है, ठीक है। ज्ञान का उसमें इतना नहीं दिया गया है जितना कर्म द्वारा आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। ओके, अब अगर मैं मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक की बात करूं तो कौन थे? ये नाम आप याद रखिएगा, नाम है जैमिनी। कौन थे? जैमिनी थे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया? D is the correct answer. कर्म द्वारा मीमांसा दर्शन के अनुसार मोक्ष की प्राप्ति संभव है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में देवताओं की आकृति प्रायः क्या थी? ए ऑप्शन है अष्टभुज, बी षट्भुज, सी चतुर्भुज, डी द्विभुज। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको बताना है इसका आंसर कौन सा है। इस क्वेश्चन को मैं रखती हूँ इजी कैटेगरी का क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट। ओके, इजी सा क्वेश्चन है तो ध्यान से आंसर दीजिएगा। तो देखिए इसका आंसर क्या है? चोल काल। चोल काल में क्या जो नटराज की प्रतिमाएं हैं, नटराज की जो प्रतिमा है जो कि कांस्य की प्रतिमा, वो क्या सर्वोत्तम है कह सकते हैं, ठीक है, सर्वोत्तम है। तो उस समय जो चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाएं थी उसमें देवताओं की जो आकृति है वो प्रायः क्या है? चतुर्भुज है। क्या है? चतुर्भुज है, ठीक है। तो चतुर्भुज है प्रायः उसकी आकृति, मतलब इसका आंसर क्या हो गया? C is the correct answer. Okay, चतुर्भुज। तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.